नमस्कार, Newz World India में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान और वक्त हो चला है UP Fatafat का। प्रतापगढ़ में विधायक की गुंडई का मामला सामने आया है। टोल प्लाजा में विश्वनाथगंज से विधायक आर के वर्मा के गनर ने टोल कर्मियों की पिटाई कर दी। इसका सीसीटीवी वायरल होने के बाद विधायक ने उल्टा टोल कर्मियों पर ही आरोप लगाए हैं। उन्होंने सफाई देते हुए कहा कि टोलकर्मी नशे में थे। विधायक ने कहा कि अक्सर इलाके के लोगों के साथ ये लोग दुर्व्यवहार करते हैं। मामला प्रतापगढ़ प्रयागराज बॉर्डर राम फलनारी का, जहां अपना दल विधायक आर के वर्मा के आधा दर्जन गुर्गों ने टोल कर्मियों की पिटाई की और बैरियर को भी जबरन तोड़ दिया। दरअसल विधायक आर के वर्मा की गाड़ी में पुराना पास लगा था, जिस पर टोलकर्मी ने उनकी गाड़ी रुकवा दी। इससे विधायक आग बबूला हो गए, जिसके बाद उनके गनर और गुर्गों ने टोल कर्मियों की जमकर पिटाई की। कोरोना को लेकर एक बार फिर उत्तर प्रदेश सख्त हो गया है। महाराष्ट्र और केरल से आने वाले लोगों में कोरोना के लक्षण पाए जाने के बाद अब वहां से आने वाले लोगों के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट कराना अनिवार्य कर दिया गया है। टेस्ट नेगेटिव आने के बाद भी सात दिनों के लिए क्वारंटाइन होना होगा। स्वास्थ्य विभाग की ओर से यूपी के सभी जिलाधिकारियों और कमिश्नरों को आदेश जारी कर दिए गए। रामपुर की शाहबाद पुलिस ने चोरी, लूटपाट व चरस की तस्करी करने वाले पांच शातिर बदमाशों को गिरफ्तार किया है, जिनके कब्जे से पुलिस ने छह किलो नाजायज चरस, लूटी गई दो बाइक, पैंतीस हजार रुपए की नकदी सहित अन्य सामान बरामद किया है। सभी बदमाशों का आपराधिक इतिहास बताया जा रहा है। गिरफ्तार बदमाशों में चार कासगंज के हैं और एक एटा का रहने वाला बताया गया है। पुलिस ने सभी के खिलाफ संबंधित धाराओं में एफआईआर दर्ज कर ली है। हरदोई जिले के चंद्रपुर गांव में जमीन पर कब्जे के विवाद को लेकर दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई। जमीन कब्जा करने वाले भूमाफियाओं ने फायरिंग शुरू कर दी, जिसमें गोली लगने से एक 60 वर्षीय महिला गंभीर रूप से घायल हो गई। घायल महिला को हरदोई के जिला चिकित्सालय में भर्ती कराया गया। घटना की सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंचे एडिशनल एसपी कपिल देव सिंह ने छानबीन शुरू कर दी है। बदायूं में बाट माप विभाग की एक और शर्मनाक करतूत सामने आई है। विभाग ने शहर के मंगलम स्वीट्स पर अचानक छापा मारा और बाद में पचास हजार रुपए लेकर मामला रफा दफा कर दिया। मामला शनिवार का बताया जा रहा है। मिठाई विक्रेता ने सीसीटीवी फुटेज के साथ तहरीर सिविल लाइन थाने में दी है। वहीं मामला तूल पकड़ता देख बाट माप विभाग के लोग दुकानदार पर समझौते का दबाव बना रहे हैं। कन्नौज में कल दोपहर से लापता बारह वर्षीय बालक का शव भूसे के कूप में मिला है। ठटिया थाना क्षेत्र के जलालपुर गांव में लापता बालक का शव मिलते ही सनसनी फैल गई। एसपी व एसएसपी सहित भारी पुलिस बल मौके पर तैनात है। वहीं परिजनों ने हत्या की आशंका जताई है। पुलिस पूरे मामले की जांच में जुट गई है। महाराजगंज के श्याम देउरा थाना क्षेत्र के पिपरा खादर गांव में नशे में धुत एक सिरफिरे युवक ने गांव में तमंचा लहराकर सनसनी फैला दी। आरोपित हाथ में तमंचा लेकर गांव की एक महिला के घर पहुंचा और उसे धमकाने लगा। फिर एक दुकानदार से उलझ गया। किसी ने छत से आरोपित की करतूत का वीडियो बनाकर वायरल कर दिया। वीडियो वायरल होने के बाद एसपी के निर्देश पर श्याम देउरा पुलिस सिरफिरे के खिलाफ केस दर्ज कर उसकी तलाश में जुट गई है।
पीलीभीत के थाना बिलसंडा इलाके में एक गांव में नाबालिग बच्ची के साथ रेप का मामला सामने आया है। पड़ोसी पर बच्ची के साथ रेप करने का आरोप लगाया गया है। घटना के बाद से ही आरोपी फरार बताया जा रहा है। पीड़ित बच्ची को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां बच्ची की हालत नाजुक बताई जा रही है। वहीं गांव में भारी पुलिस फोर्स तैनात है। एसपी ने भी गांव का मुआयना किया है। कौशाम्बी में ग्राम विकास अधिकारी के पद पर तैनात एक कर्मचारी को सेवानिवृत्त होने के बाद भी पेंशन, सामान्य भविष्य निधि व सामूहिक बीमा आदि की धनराशि नहीं मिली है, जबकि कर्मचारी की मौत भी हो चुकी है। अब भुगतान के लिए मृतक की पत्नी अपने पोते के साथ सरकारी कार्यालयों के चक्कर लगा रही है, लेकिन अभी तक भुगतान नहीं किया गया है। मृतक के पोते का आरोप है कि अधिकारियों की ओर से उन्हें केवल आश्वासन मिल रहा है। वहीं जिला विकास अधिकारी के मुताबिक इस मामले में पूरी कार्रवाई की गई है, जल्द ही पेंशन दिलवा दी जाएगी। कांग्रेस नेता पंखुड़ी पाठक पर अभद्र टिप्पणी करने वाले सपा कार्यकर्ता को अंबेडकर नगर के थाना राजे सुल्तानपुर की पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि फेसबुक एवं ट्विटर के जरिए कांग्रेस नेता पर अभद्र टिप्पणी की गई थी, जिससे नाराज उनके पति व पूर्व सपा प्रवक्ता अनिल यादव ने शनिवार को इस्तीफा दे दिया था। वहीं अब कार्रवाई करते हुए lucknow के हजरतगंज थाने में आरोपी अरुण यादव के विरुद्ध मुकदमा पंजीकृत किया गया है। आरोपी अरुण यादव सपा कार्यकर्ता है और आलापुर विधानसभा क्षेत्र का निवासी बताया जा रहा है। कौशाम्बी में यमुना घाटों पर बालू का अवैध खनन लगातार जारी है, जिसको रोकने के लिए डीएम और एसपी लगातार छापामार कार्रवाई कर रहे हैं। बावजूद इसके अवैध खनन पर लगाम नहीं लग पा रही है। बिजली कर्मचारियों की हड़ताल के बाद उत्पन्न हुई विकट स्थिति से निपटने के लिए डीएम ने जिले के पूर्व सैनिकों का सहयोग लिया था। उसी प्रकार पुनः पूर्व सैनिकों के साथ बैठक कर सहयोग मांगा गया है। डीएम अमित कुमार सिंह एवं एसपी अभिनंदन ने पूर्व सैनिकों के साथ बैठक कर आगे की रणनीति बनाई है। मैनपुरी के बेवर थाना क्षेत्र के बस स्टैंड पर एक इको कार में देर रात अचानक आग लग गई। आग ने देखते ही देखते भीषण रूप ले लिया, जिसके चलते कार पूरी तरह से जल गई। आग लगने से मौके पर अफरा तफरी का माहौल बन गया। इसके बाद मौके पर पुलिस और फायर ब्रिगेड की गाड़ियों ने पहुंचकर आग पर कड़ी मशक्कत के बाद काबू पा सकी। गनीमत रही कि कार में सवार दो बच्चों को समय रहते बाहर निकाल लिया गया, जिससे बड़ा हादसा होने से टल गया। फिरोजाबाद पुलिस ने थाना खैरगढ़ क्षेत्र में छह दिन पूर्व हुई एक युवक की हत्या का आज खुलासा किया है। उधारी के पचास रुपए न देने से नाराज आरोपी ने पहले तो उसके साथ बैठकर शराब पी, बाद में अन्य लोगों के जाने के बाद उसने युवक की गला दबाकर हत्या कर दी। पुलिस ने आज मामले का खुलासा करते हुए पकड़े गए आरोपी को जेल भेज दिया है। इटावा में पूर्व सभासद के भाई की गोली मारकर हत्या के मामले में कोतवाली पुलिस और क्राइम ब्रांच टीम ने संयुक्त रूप से दबिश देकर हत्या की वारदात को अंजाम देने वाले तीन हत्यारोपी बेटू चौधरी, अनवार और इसरार को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने गिरफ्तार हत्यारोपियों के पास से दो अवैध तमंचे 315 बोर और दो कारतूस बरामद किए हैं। पुलिस की पूछताछ में हत्यारोपियों ने पुरानी लड़ाई का हवाला देते हुए हत्या की घटना को अंजाम देना कबूल किया है। बीते 25 फरवरी को थाना कोतवाली क्षेत्र के अंतर्गत कबीरगंज में देर रात पूर्व सभासद के भाई मोनू वर्मा की गोलियां मारकर हत्या कर दी गई थी।
बिजनौर में एक के खेत में गुलदार देखे जाने से ग्रामीणों में दहशत बढ़ गई है। ग्रामीण अपना गन्ना छीलने के लिए भी अब खेतों पर नहीं जा रहे हैं। ग्रामीणों का कहना है कि पिछली साल गुलदार ने कई ग्रामीणों को अपना निवाला बना लिया था। वहीं एक बार फिर से गुलदार देखे जाने के कारण ग्रामीणों में दहशत का माहौल है। ग्रामीणों का कहना है कि वन विभाग द्वारा भी कोई संज्ञान नहीं लिया जा रहा है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए Newz World India के साथ। धन्यवाद।